हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम फिरोज है। दोस्तों आज मैं रिव्यू करने वाला हूँ megazolid टैबलेट का और आज हम जानेंगे पूरे डिटेल में megazolid टैबलेट के बारे में। दोस्तों इसको अरिस्टो नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है जो कि बहुत ही फेमस है और आज हम जानेंगे पूरे डिटेल में megazolid के बारे में, जैसे कि इसका यूज किन किन बीमारियों में किया जाता है, इसको खाने से क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, इसमें कंपोजिशन क्या डाला गया है, इसका प्रॉपर डोज क्या है, इसको किन लोगों को नहीं लेना चाहिए, कितनी रुपए का आता है, पूरी जानकारी दूंगा, तो वीडियो को आप लास्ट तक देखें। दोस्तों अगर बात करें megazolid के बारे में तो यह एक ब्रांड नेम है और इसमें जो कंटेंट डाला गया है वो है linezolid. जी हाँ दोस्तों, इसमें जो कंपोजिशन डाला गया है वो है linezolid, जो कि 600 mg में मिलता है। इसके दो स्ट्रेंथ आते हैं, एक है 200 mg, एक है सिक्स, six hundred M G, but ज़्यादातर यूज़ 600 mg में ही किया जाता है। इसके सिरप फॉर्म में भी आते हैं megazolid के और इंजेक्शन भी आता है, बट सबसे ज़्यादा यूज जो होता है टैबलेट फॉर्म का ही होता है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके यूज के बारे में। तो देखिए, जो linezolid है वह एक एंटीबायोटिक है और वो भी स्ट्रांग एंटीबायोटिक। तो जब नॉर्मल एंटीबायोटिक काम नहीं करते हैं या उनसे काम नहीं हो पाता है तब जाके इस linezolid टैबलेट का यूज किया जाता है। दोस्तों अगर बात करें इसके प्रॉपर यूज के बारे में तो आपको लंग्स से रिलेटेड जो भी बीमारियां होती हैं उसमें इसका यूज किया जाता है, जैसे कि निमोनिया। निमोनिया आपका नाम सुना होगा निमोनिया का, निमोनिया में इसका यूज किया जाता है। उसके साथ साथ सिस्टिक फाइब्रोसिस करके एक बीमारी है जिसमें इन्फ्लामेशन हो जाता है, म्यूकस जम जाते हैं, उसमें भी इसका यूज किया जाता है। उसके साथ साथ इम्फेडेमिया करके एक बीमारी है जिसमें जो आ, हमारा एयर सक है, जहाँ से एयर निकलता है, उसमें सूजन आ जाती है, तो उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। या और कोई भी लंग से रिलेटेड बीमारी हो उसमें भी इसका यूज किया जाता है। उसके साथ साथ जो भी बैक्टीरिया से बीमारी हो, जैसे कि आपके ओटाइटिस मीडिया, कान में ओटाइटिस मीडिया हो जाता है और वो बहुत ज़्यादा सीवियर रहता है, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके साथ साथ अगर आपको बोन में इन्फेक्शन हो गया है बैक्टीरिया के द्वारा और जो बहुत ज़्यादा सीवियर है, उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके साथ साथ यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, जिसमें पेशाब में जलन होना, पेशाब रुक रुक के आना, जो कि बहुत ज़्यादा सीवियर है, नॉर्मल एंटीबायोटिक काम नहीं कर रहे हैं, तब जाके इसका इस्तेमाल किया जाता है। उसके साथ साथ जो महिलाएं होती हैं उसमें बैक्टीरिया के द्वारा प्राइवेट पार्ट में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, जो कि नॉर्मल एंटीबायोटिक से नहीं होता है, तब उसमें भी यूज किया जाता है। उसके अलावा बहुत सारे बैक्टीरिया के जो सीवियर इन्फेक्शन हैं, जैसे कि अगर आपका सर्जरी हुआ है, आपका घाव नहीं भर रहा है, आपको एक्सीडेंट हो गया है और आपका बहुत ज़्यादा कट गया है और घाव नहीं भर रहा है, डॉक्टर को लग रहा है कि नॉर्मल एंटीबायोटिक इस पर काम नहीं करेगी, उसमें भी इसका इस्तेमाल किया जाता है।
जो सीवियर केसेस होते हैं, सीवियर बैक्टीरियल इन्फेक्शन होते हैं, जो कि नॉर्मल एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होते हैं, उसमें इस linezolid का या megazolid का यूज किया जाता है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो नॉर्मली इसके साइड इफ़ेक्ट सेम है, नौसिया, वोमिटिंग, डायरिया, पेट दर्द करना, ये सब सेम है। लेकिन एक इसके हटके एक ये है कि आपका जो ब्लड है उसका डिक्रीज कर देगा। जैसे R C R B C का ब्लड लेवल डिक्रीज कर सकता है ये, वाइट ब्लड सेल डिक्रीज कर देता है, प्लेटलेट्स का काउंट डिक्रीज कर देता है। तो जो ब्लड है वो उसकी कमी आने लगेगी आपके शरीर में। इसके साइड इफ़ेक्ट सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे डेंजरस ये देखा गया है। तो अगर आपको ऐसा कुछ हो रहा है तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर बताएं। दोस्तों अगर बात करते हैं इसके डोज के बारे में, तो देखिए डोज जो होता है हमेशा डॉक्टर आपके बीमारी को देख के कितना सीवियर है, कितना गंभीर है, उस पर ही दवा आपको देता है, डोज देता है। लेकिन इसका जो नॉर्मली जो डोज दिया जाता है दिन में एक बार दिया जाता है और मोस्टली तीन दिन दिया जाता है, नहीं तो पाँच दिन दिया जाता है। बट कुछ सीवियर केसेस में आपको दस दिन भी दिया जाता है और पंद्रह दिन भी दिया जाता है। तो ये सीवियर आपके बीमारी के ऊपर रहेगा कितना गंभीर है, तो इसके लिए आपका जो प्रॉपर डोज है वो नहीं बता सकता, बट इतना है कि दिन में एक ही बार दिया जाता है, वो भी खाना खाने के बाद। दोस्तों यह प्योर प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन है, अपने से ना लें और इसको प्रेग्नेंट महिला को नहीं लेना है, ब्रेस्ट फीडिंग मदर को अपने से नहीं लेना है, एल्कोहल के साथ भी बिल्कुल नहीं लेना है, गाड़ा गाड़ी चलाते टाइम पे आप गाड़ी बहुत ज़्यादा अगर चला रहे हो तो भी नहीं लेना है। और भी आपको कोई सीवियर प्रॉब्लम हो जैसे हार्ट से, किडनी से या लीवर से, या आपको स्टमक में अल्सर हो, पेट में छाले हो, तो यह आपको अपने से नहीं लेना है। बच्चों लोग को जो 18 साल से कम है उनको भी नहीं लेना है। यह सब सावधानियां आपको बरतनी है और अपने से बिल्कुल भी नहीं लेना है। इसको अरिस्टो नामक कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जिसकी प्राइस 10 टैबलेट की तीन सौ रुपये आती है। और फिलहाल जो प्राइस है आगे पीछे होती रहती है, अभी तीन सौ रुपया है, हो सकता है फ्यूचर में बढ़ भी जाए, लेकिन यह आपको आपके नज़दीकी मेडिकल पे ज़रूर मिल जाएगा क्योंकि बहुत ही फेमस है। दोस्तों ये पूरी जानकारी थी megazolid टैबलेट की। I hope मैं आपको समझा पाया हूँ। आज के वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में।